कई है फ्रोल नोग को यानि उր में दोनों लोको में इंचरे उल फ्रेंस का अब आक है कैसे आप सब लोग स्वागत है एक और न्युवडिय внутри उन आपका तो आसा करता हूँ कि आप भी ठीक होंगे जैसे मैं ठीक हूँ वैसे आज एक भाया का क्यूसन था कि पर Star लो को तो मा को बता बन्त तो आप को स्टार्टिं से बताने वाला हुं क्या क्या डिसेड़ सुस्ता है और अपने गांगा इंज्सकुमेंगे वर के ये ऋपने देख होगा इनका मिलेंग्या होता एक आप वाद ही बताओँ गांगा वह 1W 12B के में आपको जाना चाहिए और इस टाइम पर इंडियान रेवलों में जो लेटेस्ट मोडल है इंजन के वह कौन-कौन से है इलेक्ट्रिक में और डिजल में तुम आप सब सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूं आप अस वीडियो को पूरा देखे क्योंकि आपको थोड़ा नुलेज मिलेगा ठीक है कि वाइस पेसेंजर लोको और गुड्स लोको में डिफ्रेंश जानने से पहले मापको एक चीज बता दू जो सबसे इंपोटेंट है जिसके बारे में आपको जानना ही उचित रहेगा वह है कि जब आप इंजन को देखते हो तो उसके उपर लिख जहां जालता है वह passenger और g लग जाता है, hitmanths होता है goods, तो मुझे रखता है, ये तो आपके बिल्कुल भी confusion दूर हो गए होगी, ठीक है, जब आप engine को देखते होंगे, तो आप wheel arrangement के हिसाब से देखते हैं कि difference निमें क्या होता है, तो देख़ो भाई, passenger low loco होता है, उसमें जो टाइप होता है, वो बोबो टाइप का होता है, जबकि गूड्स लोको में कोको टाइप का होता है, ठीक है, अब जो बोबो टाइप का होता है, और जो गूड्स का कोको टाइप होता है, तो पेसेंजर लोको में जो बोबो टाइप का होता है, ठीक है, और गूड्स लोकों में जो गेर रेशियो होता है वो ज्यादा होता है अब इस ज्यादा गेर रेशियो कम या ज्यादा होने से क्या फरक पड़ता है अगर गेर रेशियो कम होगा तो इसका मतलब होगा कि उसका ट्रेक्टिव अफर्स कम होगा अब ट्रेक्टिव अफर्स क्या होता है कि ज विर्ड एफट् सब्सक्राइब टोटो है हे महीं सब्सक्राइब योज ज्यादा होता है उसके पीछे जाए पचा और आपको यह डागा हुगा अपर डिजल इसकें के बादे में और कि उसमें उएल की खफ़त कम होती क्यों क्यों कि क्यों की लोड़ कम खीचना पड़ता है लेकिन जादा खर्च होगा कि मिलब कम खपट होगा जिसमें जाता चीज़ें खराब नहीं हो पाएंगी तो कम होगा तो जो kharچ कैंपे कावन में क्या होता है कि उनका maintenance कम होता है मेंटनेस का छो कग कम होता है और गूर्स लोकों में maintenance करशा जादा होता है ठीक है अब एक अपवाद बात बता हुँ आपको जो शायद अभी तक आपको पता नहीं चली होगी या फिर रेल्वे के मुझे लगता है कि यहीं पहला एक ऐसा इंजनों का जिसको इस तरीके से बनाया गया है वो क्या है आपने सुना होगा डवली जी बारा वी यानि डवली ट्वल डी जो कि इस टाइन पर रेल्वे का सबसे पावरफुल लोको है यह ना अब डवली एजी जी लगाव इट मिन् है कि कौन सा रीजन है क्या वाज है वो ताप मुझे बताइएगा कि इस टाइम पर इंडियन डेल्वे में जो पेसेंजर लोको होता है उसमें इलेक्रिक का लेटेस्ट मोडल कौन सा एक्रिक के लिए ट्रस्ट मोडल तो वह है डवली एपी 5 अना और पेसेंजर में ही डीज में WDG 4G जिसको बहुत लोग पसंद करते हैं तो आप मुझे आप आपने आपको इस चीज के बारे में समझ में आ गया होगा कि पेसेंजर लोगों और गुड्स लोगों में डिफ्रेंट्स क्या होता है और मुझे लगता है कि अगर आपको क्यूशन होगा तो आप कमेंट से सकते हैं यहां पर नहीं तो मुझे इंस्टाग्राम पर पूंच सकते हैं और रेप्लाइ जरूर मिलेगा भले थोड़ा लेट मिल जाए क्योंकि डूटी पर होता हूं तो मैं कई बाद मोबाल यूज नहीं कर पाता तो आप पताईएगा कमेंट सेक्शन में और आपको कौन सब्सक्राइब लगा और कोई भी डाउट हो तो मुझे जरूर मेसेज करियागा और पढ़ाई पर लग जाए दुबारा बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए क्योंकि बार-बार लाइफ मोका नहीं देती है इसा समझे अच्छे से प्रिप्रेशन करिए और खयाल भी रखे खुश भी रही है टेक केर मलत हैं को नई वीडियो में ठीक है ठीक टेक केर